अररिया के बेरगाची पुलिस ने गांजे की बड़ी खेप जब्त करने में सफलता हसिल की है लगबग पौने दो क्विंटल गांजे की खेप को पुलिस ने बरामत कर लिया है पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि बंगाल से आने वाली गाड़ी से गांजे की बड़ी खेप बेहाल लाया जा रहा है इस सूचना के अधार पर बेरगाची चौक पर मुस्तैदी के साथ गाड़ीयों की जाच में पुलिस जुड़ गई इसी दौरान फॉट कार पर सवार कुछ लोग पुलिस को देखकर भागने लगे इसके बाद पुलिस ने भागती गाड़ी का पीछा किया पुलिस की दबिश देख तसकर अररिया जोकी हाट मेन रोड़ पर पेट्रोल पंप के पास कार छोड़ कर भाग गए वहीं जब जब जबत कार की पुलिस ने जाज की तो छोटे बड़े कुल 27 पैकेट में लगपग 188 किलो ग्राम गांजा बरामत किया गया जब तकांजी के अनुमानित कीमत 40 लाख रुपे बताई जा रही है वहीं SDPO पुशकर कुमार ने बताया कि इस केस में शामिल तसकरों को भी चल्द किरफ़तार किया जाएगा जब तकांजी के अन्तरगद एक गाली से गांजा हारा था जो फोर्ड कमपनी की गाली थी पुलिस को सुचना था इंटरसेप्शन के अधा गाली तेजी के साथ पुलिस के पार्टी को देखके भागा पीछा करने पाद गाली को पकड़ा गया जो गाली अजमत पूल पेट्रोल पम के 100 मिटर आगे जाके पकड़ा है उसमें चालक तो भाग गया है लेकिन उसमें ग पुलिस को कड़ी निगाहें करवानी चाहिए पंजाब केसरी टीवी के लिए अरर्या से राकेश किरिब हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन् देवाद